सिहाली जागीर के खावर अली खान द्वारा एक सूफियाना शाम दिल्ली ने एक मंत्र मुख्ध कर देने वाली कववाली शाम देखी जिसे खावर अली खान ने आयोजित किया था जो युवाओं के आईकन और बहुत लोगों के लिए प्रेरणा है अपने महत्वपूर्ण स ततपरता के लिए जाने जाने वाले खावर साहब ने अम्रोहा की सम्रिध सांस्कृतिक विरासत को भारत और दुनिया भर से आये विविध दर्शकों के सामने जीवन्त कर दिया इस निजी डिनर में विभिन्नक शेत्रों से आये विशिष्ट अतिथी शामिल थे जैसे सां जिपाल नजीब जंग, अभिनेता, जस अरोडा, क्रिकेटर मोहमद अजहरुद्दीन, आस्ट्रेलियाई, उच्चा युक्त फिलिप ग्रीन और नॉर्वे की राजदूत मे एलिन स्टेनर भी मौजूद थे कई अन्य उद्योगपती, राजनीतिक नेता, पत्रकार, अभिनेता और अधिकारी भी उपस्थित थे शाम की शुरुवात, खावर साहब ने अतिथियों का हार्दिक धन्यवाद व्यक्त करके की, जिन्होंने अपनी उपस्थिती से इस डिनर को यादगार बना दिया उन्होंने अपने माता-पिता को धन्यवाद दिया और अमरोहा के एतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व को उजागर किया, जो अपने आमों के लिए प्रसिद्ध है अतिथियोंने कव्वाली प्रधर्शन और स्वादिष्ट आमों का आनंद लिया अम्रोहा की सांस्कृतिक विरासत को सनरक्षित और प्रोथसाहित करने की ख्वावर साहब की प्रतिबधता सामाजिक कार्य के प्रती उनकी समर्पन के साथ उन्हें अत्यधिक सम्मान और प्रशंसा दिलाती है कम उम्र में उलेखनी या सफलता प्राप्त करने के बावजूद वे जमीन से जुद्धे रहते हैं और अपनी जड़ों पर गर्व करते हैं जिससे वे अम्रोहा जिले के लिए एक बड़ा सम्मान बनते हैं यह शाम सांस्कृतिक विरासत की शक्ति को लोगों को एक जुट करने और समुदाय की भावना को बढ़ावा देने का प्रमाण थी खुआवर साहब के प्रयास प्रेरित करते रहते हैं और उठाते हैं उन सभी पर स्थाई प्रभाव छोड़ते हैं जो उन्हें जानने का सौभाग्य प्राप्त करते हैं